आज हम समर स्पेशल आइस केंडी आइस बार्स या आइस लॉलीज कुछ भी कह लीजिये और वो भी फ्रूट से बनने वाली आपके सामने रेसिपी लेकर आए हैं जो बहुत बच्चों को पसंद आने वाली है ये देखिए मैंने वाटर मेलन ले लिया है इसको ये सीड निकाल दिये हैं इधर मैंने ग्रेप्स ले लिये हैं कुछ अच्छे से वाश कर लिया है उनको ऐसे ही मैंगो को अच्छे से पील करके उसके पीसिस कर लिये हैं और इंज को भी मैंने सीड निकाल लिया है और इसको सेपरेट कर लिया है साथ में थोड़ी सी शुगर लिया है ये ऑप्शनल है आप चाहें तो सेम रख सकते हैं क्योंकि औरिजनल इसमें फ्लेवर रहेगा और ग्रेप के साथ ही मैं इसमें 1 टी स्पून शुगर डालूंगी और इसको अच्छे से मिक्स करेंगे, ब्लेंड करेंगे, अच्छे से हमने इसको ब्लेंड कर लिया है, यह आपको मैं खोल कर दिखाती हूं, यह देखें, इस ट्राइप से इसका स्मूथ पेस्ट बन गया है आप चाहें तो इसमें थोड़ा सा पानी डाल कर फिर से चला सकते हैं, थोड़ा सा मैं इसमें पानी डालूंगी, बहुत थोड़ा सा, और इसको मैं फिर से ब्लेंड करूंगी, और यह देखें, हम इसमें ग्रीन कलर में इसको पोर कर देंगे, यह मार्किट में इजी ली अ और इसमें भी हम 1 टी स्पून शुगर एड करेंगे और इसको कवर करेंगे और इसको ब्लेंड करेंगे अब हम इसमें वाटर मेलन वारा जो जूस है वो डाल देंगे यह देखिए कितना अच्छा लग रहा है अगर आपको यह मेरी रेसिपी पसंद आती है तो प्लीज लाइक करना शेयर करना और सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिए बैल आइकन जुरूर प्रेस कीजिएगा ताकि मेरी लेटेस अपडेट्स आप तक पहुंश सकें यह इसको भी हम ग्राइंड करेंगे थोड़ा सा वाटर में और एड करूंगी इसमें यह आप देखकर एड कीजिएगा तो कि थोड़ा सा हमें यह इतना ऐसा काहिए बहुत ज्यादा थिक नहीं चाहिए क्योंकि हम यह आइस केंडी बना रहे हैं हर बार हम यह जो मिक्सी का जार है इसको अच्छे से वाश करेंगे और तब हम इसको आइस केंडी के लिए इसके पल्प को जो है वो ग्राइंड करेंगे ताकि दूसरा कलर इसमें मिक्स ना हो यह मैंने करीब वनवन कप जो मैं इसका पल्प है वो तैयार किया है जिसमें हमारी यह टू बिग साइज की केंडी बार्स बनकर तैयार है जो ओरेंज है उसको हम स्ट्रेंड कर लेंगे क्योंकि उसमें उपर वाइट रेशे होते हैं हाला कि हमने बीज निकाल लिया है और फिर भी अगर कुछ रह जाए तो हम इसको स्ट्रेंड कर लेंगे अच्छे से से प्रसेजर लिया है वही वन टी स्पून शुगर एड की है ऑप्शनल है बाकि आप देख सकते हैं कि फ्रेश फ्रूट बचों को कैसे खिलाया जाए हमने कोई कलर कोई केमिकल लाइड नहीं क तो हमारे पास ओरेंज थोड़ा कम रह गया है तो हम इसमें उपर वाटरमेलन एड कर देंगे यह एक नए तरीके की आइस्क्रीम हो जाएगी और इसको फ्रीज करने के लिए रख देंगे 6-7 आइस बहुत रहते हैं लेकिन मैंने आज रात में बनाई है तो मैं मैं आपको दिखाऊंगी कि आइस्क्रीम कैसी बनी तो आप देख सकते हैं हमने फ्रीजर से यह निकाल ली है और हमारी जम जानी चाहिए पूरी अब हम एक बाउल में पानी लेंगे और इसको हम 8-10 सेकिंड के लिए इसमें डिप करेंगे ताकि यह थोड़ा स्मूथ होके निकल आए यह देखिए कितनी अच्छी बनी है आइस्क्रीम वाव अब हम इसमें से यह आइस्क्रीम निकालेंगे दूसरी वाव यह मैंगो आइस्क्रीम है आप देख सकते हैं कैंडी और यह हमारी ओरेंज है संत्रे से बनी हुई और इस तरह से आप देख सकते हैं हमारी यह सारी आइस बार्स आइस केंडी निकल कर तयार हैं ग्रेप्स वाली हमारी यह है आप कुछ मैंने डबल बनाई है आप भी ऐसे ही ट्राइ कीजिए और जरूर बताइएगा कि आपकी यह आइस केंडी कैसी बनी बच्चे बड़े सब बहुत लाइक करेंगे और जब अपने आप कोई चीज बनाई जाती है तो उसकी खुशी ब जिश बञे आपकी झाँ जापकी शी के खामे कीया आपकी मैंने आपकी क्ची मैं अभी करेंगे आपकी गटनाएउची और जाती है यहुत्दके आपकी आपकी ह Masked